चंद दिनों में डायबिटीश को जर से ठीक कर देगा भिंडी का पानी इन पांच बीमारियों को भी करता है दूर भिंडी की सबजी ज्यादातर घरों में बनती है और सभी इसे खाना पसंद भी करते हैं कोई कुरकुरी भिंडी बनाता है तो कोई भरवा भिंडी चाव के साथ खाता है। भिंडी खाने से होने वाले फायदों से आप सभी अच्छे से वाकिफ होंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भिंडी का पानी आपकी सेहत के लिए कमाल कर सकता है। विटामिन सी और मेगनेशन से भरपूर भिंडी में सिर्फ 30% कैलोरी मिलती है। भिंडी के इंतत्वों को पाने के लिए इसके रुपए का सेवन करना चाहिए। आगे की स्लाइड में जाने भिंडी के पानी को तयार करने का आसान तरीका। भिंडी का पानी बनाने के लिए 5-6 मीडियम भिंडी के किनारे काट लें। अब इन्हें बीच से काटें। इसके बाद इन्हें दो कचोरी पानी में भिगो दें। इसे रात भरे से ही रहने दें सुबह उठकर भिंडी के टुकड़ों को निचोड कर निकाल लें अब आप इस पानी में थोड़ा साधा पानी मिलाए जिससे की यह करीब एक गिलास हो जाए ध्यान रखें सुबह खाली पेट इसका सेवन करें आई ये जानते हैं इससे होने वाले फायदे एक गिलास भिंडी के रुपे में 6 ग्राम कार्बो हाइडरेट 80 माइक्रो ग्राम फोलेट 3 ग्राम फाइबर और 2 ग्राम प्रोटीन मिलता है यह हमारी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने में भी मदद करता है इसके अलावा यहां अस्थमा के मरीजों के लिए बहुत फायदेमंद है शुगर के मरीजों के लिए यह पानी किसी वर्दान से कम नहीं है अगर आप शुगर को कंट्रोल में रखने के लिए महेंगी दवाईयों का सहारा लेते रही हैं तो अब आप घर बैठे ही भिंडी के इस नुस्खे से कोकर इस से निजात पा सकते हैं वो भी बिना किसी साइड एफेक के भिंडी का पानी को ले स्ट्रोल के स्तर को कम करने में भी मदद करता है तो अगर आप वजन कम करने की कोशिश कर रहे हैं तो इसका सेवन कर सकते हैं इसके साथ ही यह गुर्दे के बीमारी में भी फाय देमंद बताया जाता है अंत में हम यह जरूर कहना चाहेंगे कि अगर आप इस नुस्खे को आज माने का सोच रहे हैं तो एक बार डॉक्टर की सलह जरूर ले